आपका स्वागत है India Public Khabar में और मैं हूं अर्जिता। देश में कोरोना संक्रमण की रफ्तार एक बार फिर से बेकाबू हो चली है। हर दिन कोरोना के मामले दोगुनी दर के साथ बढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश में भी कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वहीं बीते रविवार को प्रदेश में कोरोना के नए मामलों का आंकड़ा सात हजार छह सौ पिचानवे तक पहुंच गया। सोमवार को उत्तर प्रदेश में कुल आठ हजार तीन सौ चौंतीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई। ऐसे में मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कोरोना की तीसरी लहर को लेकर बड़ा बयान दिया है। सीएम योगी ने कहा कि प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर आ चुकी है। वहीं इससे पहले सीएम योगी ने लखनऊ में कोविड कमांड सेंटर का भी निरीक्षण किया, जहां उन्होंने क्या कुछ कहा, आप भी सुनिए।
कोरोना महामारी की तीसरी लहर यानी third wave आ चुकी है, लेकिन सेकेंड वेव की तर्ज पर उस तरह से खतरनाक यह third wave नहीं है। अब तक के जितने भी कोविड पॉजिटिव के केसेस उत्तर प्रदेश में अब तक आए हैं, हमारे पास इस समय तैंतीस हज़ार नौ सौ एक्टिव केस उत्तर प्रदेश में हैं आज सुबह तक के। ये तैंतीस हज़ार नौ सौ में से निन्यानवे फीसदी मामले ऐसे हैं जो जिसमें ज़्यादातर असिम्प्टोमेटिक हैं, यानी कोई लक्षण दिखाई नहीं दे रहा है। आर टी पी सी आर की जांच कराने के बाद उसमें ये मामले देखने को मिले हैं और घर में ही उनका उपचार हो रहा है। हर जनपद में हमारे I triple C integrated covid control centre हमारे कार्य कर रहे हैं और I triple C के माध्यम से हर कोविड पॉजिटिव के साथ संवाद बना करके उसे मेडिसिन किट उपलब्ध करवाना, उन्हें दवा आदि उपलब्ध करवाना और आवश्यक जो भी शासन की सुविधाएं ये उपलब्ध कराई जा रही हैं और सबका सफलतापूर्वक घर में उपचार हो रहा है।
कोरोना के बढ़ते मामलों ने एक बार फिर से हर किसी की चिंता बढ़ा दी है। वहीं सीएम योगी भी इसको लेकर एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। इसलिए हमें भी कोरोना को लेकर सावधान और सतर्क रहने की जरूरत है। India Public Khabar आपसे अपील करता है कि कोरोना गाइडलाइंस का पालन करें और अपने साथ समाज और देश की रक्षा करें। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम बड़ी खबरों और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए India Public Khabar के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।